नमस्कार प्यारे बच्चों, आज है दिनांक 18 दिसंबर 2020 और हम कर रहे हैं अपनी सामाजिक विज्ञान की कार्यपत्रिका नंबर 23 जिसमें कि हम अध्याय सात, नए प्रश्न नए विचार में विहार के विषय में पढ़ेंगे। जैन तथा बौद्ध भिक्षु पूरे साल एक स्थान से दूसरे स्थान घूमते हुए उपदेश दिया करते थे, लेकिन वर्षा ऋतु में जब यात्रा करना कठिन हो जाता था तो वे एक ही स्थान पर निवास करते थे। शुरू में ये अस्थायी निवास हुआ करते थे, लेकिन बाद में भिक्खु भिक्खुणियों के लिए स्थायी निवास बनाए गए, जिन्हें विहार कहा जाता है। शुरू में विहार लकड़ी के बनाए गए तथा बाद में इनके निर्माण में ईंटों का प्रयोग होने लगा। पश्चिमी भारत में विशेषकर कुछ विहार पहाड़ियों को खोदकर बनाए गए। प्रायः किसी धनी व्यापारी तथा राजा अथवा भूस्वामी द्वारा दान में दी गई भूमि पर विहार का निर्माण होता था। स्थानीय व्यक्ति भिक्खु भिक्खुणियों के लिए भोजन, वस्त्र तथा दवाइयाँ लेकर आते थे, जिसके बदले ये भिक्खु और भिक्खुणी लोगों को शिक्षा देते थे। अब देखते हैं बच्चों कि हमें कार्यपत्रिका में कौन-कौन से प्रश्न दिए गए हैं। सबसे पहला प्रश्न है कि विहार क्या होते थे, तो इसका जवाब जो है वो ये है कि भिक्खु भिक्खुणियों के लिए बनाए गए स्थायी निवासों को विहार कहते थे। विहारों का निर्माण किस प्रकार होता था, तो उसके लिए आप अपनी कार्यपत्रिका में देखेंगे, उसका जवाब वहीं पर है कि शुरू में विहार जो है लकड़ी के बनाए गए तथा बाद में इनके निर्माण में ईंटों का प्रयोग होने लगा। तो यही है आपके दूसरे प्रश्न का जवाब। तीसरा प्रश्न हमसे पूछता है कि विहारों के निर्माण में कौन सहायता करते थे, तो विहारों का जो निर्माण होता था उसके लिए जिस प्रकार आजकल हम चैरिटी करते हैं, फंड देते हैं, तो उसी प्रकार से उस समय विहारों का निर्माण होता था और इसमें मदद करते थे प्रायः किसी धनी व्यापारी, राजा अथवा भूस्वामी द्वारा दान में दी गई भूमि पर विहार का निर्माण होता था। और अगर ये पूछा जाए कि उनको खाना, भोजन तथा अन्य व्यवस्थाएं कहाँ से प्राप्त होती थी, तो उसका जवाब होगा कि स्थानीय व्यक्ति भिक्खु भिक्खुणियों के लिए भोजन, वस्त्र तथा दवाइयाँ लेकर आते थे, जिसके बदले ये भिक्खु और भिक्खुणी लोगों को शिक्षा देते थे। तो बच्चों, ये थी आज की कार्यपत्रिका। हम मिलेंगे नई कार्यपत्रिका के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।